आज हम बनाएंगे जलेबी, लेकिन ये जलेबी थोड़ी सी अलग है क्योंकि इसे हम बना रहे हैं पनीर से। तो चलिए कुरकुरी और रसीली पनीर जलेबी बनाना शुरू करते हैं। पनीर जलेबी बनाने के लिए सबसे पहले हम पनीर या छेना बनाएंगे। इसके लिए मैंने एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। आप चाहें तो टोन ले लें, गाय का ले लें, भैंस का ले लें, जो भी दूध अवेलेबल है उसी से छेना बना लेना है। मेरे पास फुल क्रीम दूध था, इसीलिए मैंने फुल क्रीम से बना लिया है। दूध को सबसे पहले गैस पे चढ़ा के उबाल आने देते हैं। दूध में उबाल आ गया है, अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और दूध को घड़ी देखकर आठ से दस मिनट के लिए साइड रख देंगे। अब दूध को फाड़ने के लिए एक कटोरी में दो बड़े चम्मच वाइट विनेगर या सफ़ेद सिरका और इसमें चार बड़े चम्मच पानी मिला देंगे। आप दूध को विनेगर की जगह पे नींबू के रस से भी फाड़ सकते हैं। विनेगर की जगह पे नींबू का प्रयोग कर लें, पर यदि आप दूध को नींबू से फाड़ते हैं तो छेना को एक बार धोना पड़ता है, जबकि विनेगर से फाड़ने पे छेना को धोने की ज़रूरत नहीं होती है। दूध को साइड रखे हुए आठ से नौ मिनट हो गए हैं। एक बार दूध को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें जो विनेगर और पानी कटोरी में मिक्स करके रखा था उसको थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और दूध को एक स्पून की सहायता से मिक्स करते रहेंगे ताकि विनेगर सब जगह मिक्स हो जाए। एक लीटर दूध को फाड़ने के लिए दो बड़े चम्मच विनेगर सफिशिएंट होता है। आपको जितना दूध फाड़ना हो अकॉर्डिंगली विनेगर को ले लें और जितना विनेगर ले रहे हैं उसका दोगुना पानी उसमें ज़रूर मिक्स करें। विनेगर में पानी मिक्स करके छेना बनाने पे छेना सॉफ्ट बनता है, जबकि यदि आप सिर्फ विनेगर से दूध फाड़ेंगे दूध फट तो जाएगा लेकिन वो छेना थोड़ा हार्ड बनेगा। छेना या पनीर को मैंने एक छन्नी पे छान लिया और इसको एक घंटे के लिए साइड रख देते हैं ताकि एक्स्ट्रा वाटर निकल जाए। अब इधर तब तक हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो एक सॉसपैन में मैंने दो कप चीनी लिया है और इसमें एक कप पानी मिलाया। अब गैस को ऑन कर देते हैं और चीनी को पानी में घुलने तक पकाते हैं। चीनी पानी में घुल चुकी है, पानी में उबाल आ रहा है। पानी में एक बार उबाल आने के बाद इसको पाँच मिनट और कुक करते हैं और पाँच मिनट के बाद एक बार चाशनी को चेक कर लेंगे ये चिपचिपी हुई या नहीं। इस रेशियो से चाशनी बनाने पे पाँच से छः मिनट में चाशनी चिपचिपी हो जाती है। चाशनी चिपचिपी हो गई है, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अभी इसमें आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर और आधी छोटी चम्मच ऑरेंज फूड कलर मिलाया है। आप चाहें तो येलो फूड कलर मिला लें। अब इसमें आधी छोटी चम्मच विनेगर ऐड कर देंगे। विनेगर ऐड करने से चाशनी जमती नहीं है। चाशनी को आप साइड रख देते हैं और इधर छेना को रखे हुए एक घंटा हो गया है तो छेना को एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हथेली के नीचे वाले हिस्से की सहायता से इसको मैश करते हुए सॉफ्ट बनाएंगे, जिसमें लगभग सात से आठ मिनट का समय लग जाएगा।
छेना अब सॉफ्ट हो गई है। इसको मैश करते हुए आठ मिनट हो गए हैं। अब इस स्टेज पे इसमें एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। कॉर्नफ्लोर को छेना में मिक्स कर लेते हैं और इसके बाद इसे थाली में सब जगह घुमा लेंगे। इससे थाली में जो एक्स्ट्रा छेना लगा होगा वो निकल जाएगा। अभी कॉर्नफ्लोर और छेना को अच्छे से मिक्स करके एक बॉल शेप में बना लेंगे और इस बॉल को एक दूसरे बाउल में निकाल लेते हैं। अभी दूसरे बाउल में छेना को ले लिया है और अब इसमें एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर और आधा कप मैदा और डाल देंगे। अभी छेना, मैदा और कॉर्नफ्लोर तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जलेबी का मिश्रण बनाने के लिए इसमें दूध ऐड करते हैं। सबसे पहले मैंने आधा कप दूध इसमें डाल दिया है और दूध को बाकी Ingredients के साथ मिक्स करके एक पेस्ट बना लेंगे। पनीर जलेबी का बैटर जलेबी जैसा रनी नहीं होता है, बल्कि ये पेस्ट जैसा होता है, जिससे कि ये पाइपिंग बैग से निकल सके, लेकिन ये रनी टेक्सचर में ना हो। अभी छेना में कितना दूध ऐड करें कि इसका परफेक्ट मिक्सचर बने। एक लीटर दूध के छेना में आधा कप से एक कप दूध मिलाते हैं। अभी मैंने आधा कप मिलाया है। अभी इस समय मैं इसमें एक से दो पिंच मीठा सोडा या बेकिंग सोडा डाल रही हूँ और इसको बैटर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो बेकिंग सोडा अवॉइड कर लें, तब उसके स्थान पे बैटर को आठ से नौ मिनट एक ही डायरेक्शन में फेंटें, जिससे कि वो फ्लफ़ी हो जाए। बेकिंग सोडा के साथ छेना को दो से तीन मिनट फेंट लिया। अब इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे ताकि इसका परफेक्ट पेस्ट बने। मैंने आधा कप दूध लिया, जिसमें दो बड़े चम्मच दूध अभी ऐड किया है। दो बड़े चम्मच ऐड करके पहले बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें दूध मिलाने की क्वांटिटी कोई फिक्स नहीं है। यदि छेना ड्राई बना होगा तो दूध की मात्रा ज़्यादा लगेगी और यदि छेना सॉफ्ट बनेगा तो उसमें दूध की क्वांटिटी थोड़ी कम लगेगी। अभी मुझे ये पेस्ट बिल्कुल सही लग रहा है, क्योंकि जब इसे हम पाइपिंग बैग में डाल लेंगे तो उसके डिज़ाइन भी निकलने चाहिए। बाकी दूध को मैं साइड कर देती हूँ। अब पनीर जलेबी तलने के लिए इसको एक पाइपिंग बैग में डाल लेंगे। आप चाहें तो दूध वाली थैली में भी डाल सकते हैं। मेरे पास पाइपिंग बैग है, इसीलिए मैं इसे पाइपिंग बैग में डाल रही हूँ। और इसे आप अपने मनपसंद नोज़ल में डाल लें। तो मैं अभी पतले साइज़ के पनीर जलेबी बना रही हूँ, तो मैंने पतले छेद वाले नोज़ल्स को यूज़ किया है। लेकिन यदि आप मोटी और बाज़ार जैसी पनीर जलेबी बनाना चाहते हैं तो उसमें आप ये वाले नोज़ल्स यूज़ करें।
और इसको पाइपिंग बैग में डाल के और फिर इसमें बैटर डाल के यूज कर लें। और यदि आपके पास नोजल्स नहीं है तो पाइपिंग बैग को बस काट कर उसके बाद इसको यूज कर लें, तो आपकी गोल गोल पनीर जलेबी बन जाएगी। और यदि फिर आपके पास पाइपिंग बैग या फिर नोजल्स दोनों में से कुछ भी नहीं है तो दूध वाली थैली आती है या फिर कोई भी जैसे दाल वाली पैकेट आती है, उसको भी साइड से थोड़ा सा काट लें और उसको पाइपिंग बैग की तरह यूज़ कर लें। अभी मैं पाइपिंग बैग में पनीर जलेबी का बैटर भर रही हूँ। तो पाइपिंग बैग में फिलिंग मैची ना हो इसके लिए पाइपिंग बैग को मैंने एक ग्लास में डाल दिया है और पाइपिंग बैग में पनीर जलेबी के बैटर को डाल के भर लेती हूँ। और अब पहले एक बार टेस्ट कर लेंगे कि इससे जलेबी सही निकल रही है या नहीं। तो एक बार पहले पाइपिंग बैग को प्रेस करें तो देखिए ये बिल्कुल सही निकल रही है। अब इधर एक चौड़े पैन में तेल डालकर तेल को गर्म होने रखा है। तेल गर्म हुआ है या नहीं इसको चेक कर लेते हैं। पहले थोड़ा सा पनीर जलेबी का बैटर डाला तो ये थोड़ा गर्म लग रहा है, कम गर्म में ही पनीर जलेबी बना लेंगे। तो इसको धीरे धीरे करके पनीर जलेबी के शेप में पाइपिंग कर लेते हैं। आपको जिस शेप की चाहिए उस शेप में पनीर जलेबी बना लें। पनीर जलेबी तलते समय बस इस बात का ध्यान रखें कि बर्तन चौड़े पेंदे वाला हो, इसे आप गोल कढ़ाई में नहीं बनाएं और पैन में तेल आधे से एक इंच तक ही भरें। क्या आपने कभी जलेबी बनाने वाले की कढ़ाई को नोटिस किया है कि वो भी चौड़े पेंदे वाले में ही जलेबी तलते हैं? एक बार में कढ़ाई में जितनी जलेबी आए उतनी जलेबी बना लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो है। अभी जलेबी को डालने के बाद दो मिनट के लिए छोड़ देंगे जब तक ये थोड़े से फर्म नहीं हो जाए। पनीर बहुत सॉफ्ट होता है तो इसको बीच में छेड़ेंगे तो ये टूट जाएगा। दो से तीन मिनट के बाद ये थोड़े फर्म हो गए हैं तो अब इनको पलट लेंगे। तो पलटने के लिए हमेशा दो चीज़ का हेल्प लें। तो मैंने एक स्पून और कलछी ली है और इसको दोनों तरफ से हल्के हाथों से पलट देते हैं। इस तरह से सारी जलेबियों को पलट लिया है। ये एक तरफ से हल्के सिक गए हैं। इन्हें दूसरी तरफ से भी दो से तीन मिनट सेक लेंगे। जलेबियों को मीडियम टू लो फ्लेम पे ही सेकना है, नहीं तो ये बाहर से तो कलर चेंज कर लेंगे पर अंदर से कच्चे ही रह जाएंगे। दूसरी तरफ से भी जलेबी को सिकते हुए दो मिनट हो गए। तो एक बार इनको फिर से पलट लेते हैं और इस तरह से दोनों तरफ से पलटते हुए जलेबी को लाइट गोल्डन कलर के होने तक सेक लेंगे। जलेबी लाइट गोल्डन कलर के हो गए हैं तो अब इनको एक छन्नी में निकाल लेते हैं और इसके बाद इसे नॉर्मल टेम्परेचर के शुगर सिरप में डाल देंगे।
बाकी बची हुई जलेबियों को भी ऑयल से निकाल कर इन्हें शुगर सिरप में डाल देते हैं और शुगर सिरप में इसे चार से पाँच मिनट तक रहने देंगे। पाँच मिनट के बाद इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। लेकिन जब तक ये शुगर सिरप में डूबे हुए हैं तब तक इधर ऑयल में दूसरे बैच जलेबी को बना लेते हैं। जलेबी को तलने के लिए शुरू से अंत तक गैस का फ्लेम मीडियम टू लो ही रखना है और यदि ज़रूरत हो तो गैस का फ्लेम लो भी कर दें। तो अभी बाकी बचे बैटर से पैन में जलेबी को बना लेते हैं और इसको भी पहले वाले जैसे मेथड से ही जलेबी को दोनों तरफ से लाइट गोल्डन कलर के होने तक तल लेंगे। अब इधर शुगर सिरप में रखे हुए जलेबियों को पाँच मिनट हो गया है, तब इन सभी को निकाल कर एक प्लेट में रखते जाएंगे। दूसरे बैच की जलेबियाँ भी तलते हुए लाइट गोल्डन कलर की हो गई हैं, इनको भी निकाल कर अब शुगर सिरप में डाल देंगे। और इसी तरह से बाकी बची जलेबियाँ जो लाइट गोल्डन कलर की हो गई हैं सभी को शुगर सिरप में डाल देंगे और शुगर सिरप में इन्हें पाँच मिनट के लिए रहने देंगे और पाँच मिनट के बाद इनको प्लेट में निकाल लेंगे। और बैटर अभी भी बचा हुआ है तो बाकी बचे हुए बैटर से इसी तरह से हम जलेबी बनाकर रेडी कर लेते हैं। आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है ताकि मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आप सबके लिए ला सकूं।